जब हम आजकल की पीढ़ियों को देखते हैं, आजकल के जनरेशन, जवानों को या आ, दूसरे जो लोगों को है, चाहे अन्य जाति हो या विश्वासी हो, एक ऐसी पीढ़ी तैयार हो रही है जो विद्रोह वाली है, विद्रोह करने वाली, बलवा करने वाली, परमेश्वर के विरुद्ध चलने वाली, जानते हुए भी कि ये गलत है, फिर भी उस गलतियों के पीछे, उन पापों के पीछे पड़ना, इसको हम बोलेंगे एक विद्रोही पीढ़ी। ऐसा सब जगह नहीं है, लेकिन ज़्यादातर हम देखते हैं कि ये धीरे धीरे एक जनरेशन या पीढ़ी तैयार हो रही है। और इसमें कभी-कभी हमारे विश्वासी भाई बहन भी आ जाते हैं, पाप में गिर करके वो पुराने रास्ते में चले आते हैं। और आज मैं इसी विशेष विषय को लेकर के, जो विद्रोही पीढ़ी है, इस शीर्षक को लेकर के आपके सामने कुछ बातों को रखने की कोशिश करूँगा, पुराने नियम से लेकर के नए नियम तक। और जो आज मैं ज़्यादातर आपके सामने जो पद पढ़ूँगा वो बाइबल में से है, भजन संहिता में से और नए नियम से। सो जब हम पुराने नियम की ओर देखते हैं तो जो इजरायली थे, परमेश्वर ने उनको चुना एक विशेष कार्य के लिए, वो परमेश्वर की ओर से एक आशीष थी कि इजरायली लोग चुने गए परमेश्वर के अनुयायी होकर के। वो परमेश्वर का भय मानते थे, सब कुछ था, परमेश्वर उनसे प्यार करता था, लेकिन वो पाप में फिसल पड़े। अब विशेष करके जब उन्हें मिस्र से निकाला गया, चालीस वर्ष तक वो जब जंगलों में घूमते रहे, उन्होंने बलवा शुरू किया, विद्रोह शुरू किया। और उसकी कहानी तो आप शायद जानते हो, लेकिन जब मैं आज भजन संहिता 106 सुन रहा था परमेश्वर के वचन से, तो ये बात फिर से याद आ गई कि किस प्रकार से परमेश्वर ने उनके साथ डील किया, क्योंकि उनका जो व्यवहार था वो विद्रोह की भावना थी परमेश्वर के प्रति, जिन्होंने जिस परमेश्वर ने उन्हें मिस्र देश से निकाल लाया, लेकिन वो कभी भी संतुष्ट नहीं हुए। चलिए मैं एक जरा बड़ा पोर्शन है, बड़ा भाग है पुराने नियम में से मैं आपके सामने पढ़ूँगा ताकि इसके आप इसके पूरे संदर्भ को जान सकें। ठीक है, तो मैं आपके लिए पढ़ूँगा भजन संहिता 106 और उसका सात पद से आगे। ये लंबा भाग है, सात पद से चालीस पद तक। आप ध्यान से सुनिए कि परमेश्वर का वचन क्या कहता है ऐसे विद्रोह वाली भावनाओं वाली पीढ़ियों को, और परमेश्वर इनसे क्रोधित हुआ।
कि <clears throat> जब मैंने इनकी सब सुधि ली तब इन्होंने मेरे विरुद्ध विद्रोह किया। किस प्रकार का विद्रोह था, किस प्रकार का वो पलटवार था, चलिए हम वचन में से ही देख लेते हैं। भजन संहिता उसका 106 अध्याय और 7 पद से सुनिए। मिस्र में हमारे पुरखाओं ने तेरे आश्चर्य कर्मों पर मन नहीं लगाया, न तेरी अपार करुणा को स्मरण रखा। उन्होंने समुद्र के किनारे पर अर्थात लाल समुद्र के किनारे पर बलवा किया, तो भी उसने अपने नाम के निमित्त उनका उद्धार किया, जिससे वे अपने पराक्रम को प्रकट करें। तब उसने लाल समुद्र को घुड़का और वो सूख गया, और वह उन्हें गहरे जल के बीच में से मानो जंगल में से निकाल ले आया। उसने उन्हें बैरी के हाथ से उबारा और शत्रु के हाथ से छुड़ा लिया, और उनके द्रोही जल में डूब गए, उनमें से एक भी न बचा। तब उन्होंने उसके वचनों का विश्वास किया और उसकी स्तुति गाने लगे। तो यहाँ पर हम देखते हैं जब सब कुछ ठीक चल रहा है, परंतु तेरहवां पद लिखा हुआ है, परंतु। जब भी परंतु शब्द आता है तो आप समझ लीजिए कुछ ऐसी बात आ रही है जो पहले से बिल्कुल फर्क है। परंतु वे झट उसके कामों को भूल गए और उसकी युक्ति के लिए न ठहरे। उन्होंने जंगल में अति लालसा की और निर्जल स्थान में ईश्वर की परीक्षा की। तब उसने उन्हें मुंह मांगा वर तो दिया, परंतु उनके प्राण को सुखा दिया। उन्होंने छावनी में मूसा और यहोवा के पवित्र जन हारून के विषय में डाह किया। भूमि फटकर दातान को निकल गई और अबीराम के झुंड को ग्रस कर लिया, और उनके झुंड में आग और भड़क उठी और दुष्ट लोग लौ से भस्म हो गए। उन्होंने होरेब में बछड़ा बनाकर और ढली हुई मूर्ति को दंडवत किया। जैसे कि आप इस स्लाइड में देख रहे हैं, पिक्चर में देख रहे हैं कि कैसे ये विद्रोह कर रहे हैं और वो जो बछड़ा है ऊपर उसकी पूजा करने लगे, उसको बलिदान करने लगे, अपने बच्चों का बलिदान करने लगे। मैं आपके लिए अभी पढ़ूंगा। तो इस प्रकार का विद्रोह की भावना इन इजरायलियों पर आ गई। तो 19 पद, उन्होंने होरेब में बछड़ा बनाया और ढली हुई मूर्ति को दंडवत की। यो उन्होंने अपनी महिमा अर्थात ईश्वर को घास खाने वाले बैल की प्रतिमा से बदल डाला। वे अपने उद्धारकर्ता ईश्वर को भूल गए, जिसने मिस्र में बड़े-बड़े काम किए थे। उसने तो हाम के देश में आश्चर्य कर्म, कर्म और लाल समुद्र के तट पर भयंकर काम किए थे।
इसलिए उसने कहा कि मैं इन्हें सत्यानाश कर डालता, यदि मेरा चुना हुआ मूसा जोखिम के स्थान में उनके लिए खड़ा न होता, ताकि मेरी जलजलाहट को ठंडा करे, कहीं ऐसा न हो कि मैं उन्हें नाश कर डालूं। उन्होंने मन भावने देश को निकम्मा जाना और उसके वचन की प्रतीति न की। वे अपने तंबुओं में कुड़कुड़ाए और यहोवा का कहा न माना। ये इजरायलियों का विद्रोह की भावना यहाँ पर हम देखते हैं, झलकती है वो भावनाएँ। तब उसने उनके विषय में शपथ खाई कि मैं इनको जंगल में नाश करूँगा और इनके वंश को अन्य जातियों के सम्मुख गिरा दूँगा और देश देश में तितर बितर करूँगा। वे पोर वाले बाल देवता को पूजने लगे और मुर्दों को चढ़ाए हुए पशुओं का मांस खाने लगे। यूँ उन्होंने अपने कामों से उसको क्रोध दिलाया और मरी उनमें फूट पड़ी। तब पिनहास ने उठकर न्याय दंड दिया, जिससे मरी थम गई। और यह उनके लेखे पीढ़ी से पीढ़ी तक सर्वदा के लिए धर्म गिना गया। उन्होंने मरीबा के सोते के पास भी यहोवा का क्रोध भड़काया और उनके कारण मूसा की हानि हुई, क्योंकि उन्होंने उसकी आत्मा से बलवा किया। तब मूसा बिन सोचे बोल उठा, जिन लोगों के विषय यहोवा ने उन्हें आज्ञा दी, उनको उन्होंने सत्यानाश सत्यानाश न किया, वरन उन्हीं जातियों से हिल मिल गए और उनके व्यवहारों को सीख लिया। देखिए कभी-कभी क्या होता है कि हमारे दुनियादारी चीजों में हम धीरे-धीरे घुलने मिलने लगते हैं। जैसे लोग काम करने लगते हैं ना, वै-, वैसे हम भी करने लगते हैं। एक विश्वास, विश्वासी होने के नाते हम घुल मिल से जाते हैं और समझौता कर लेते हैं, उनके त्योहारों को मनाते हैं। आज हमारे देश में कई प्रकार के त्यौहार हैं, क्रिश्चियन लोग भी सेलिब्रेट करते हैं। क्या ये सही है? इजरायलियों ने तो ऐसे ही किया, घुल मिल गए और इस तरह से परमेश्वर के क्रोध को भड़काया। चलिए छत्तीस पद, और उनकी मूर्तियों की पूजा करने लगे और वे उनके लिए फंदा बन गई। वरन उन्होंने अपने बेटे बेटियों को पिशाचों के लिए बलिदान किया और अपने निर्दोष बेटे बेटियों का लहू बहाया, जिन्हें उन्होंने कनान की मूर्तियों पर बलि किया। इसलिए देश खून से अपवित्र हो गया और वे आप अपने कामों के द्वारा अशुद्ध हो गए और अपने कार्यों के द्वारा व्यभिचारी भी बन गए। तब परमेश्वर का ये क्रोध अपनी प्रजा पर भड़का और उसको अपने निज भाग से घृणा आई। तब उसने उनको अन्य जातियों के वश में कर दिया और उनके बैरियों ने उन पर प्रभुता की। उनके शत्रुओं ने उन पर अंधेर किया और वे उनके हाथ तले दब गए। बारंबार उसने उन्हें छुड़ाया, परंतु वे उसके विरुद्ध युक्ति करते गए और अपने अधर्म के कारण दबते गए। चवालीस पद, तो भी जब जब उनका चिल्लाना उनके कानों में पड़ा, तब तब उसने उनके संकट पर दृष्टि की और उनके हित अपनी वाचा को स्मरण करके अपनी अपार करुणा के अनुसार तरस खाया और जो उन्हें बंदी करके ले गए थे उन सबसे उन पर दया कराए। हे हमारे यहोवा परमेश्वर, हमारा उद्धार कर और हमें अन्य जातियों में से इकट्ठा कर ले कि हम तेरे पवित्र नाम का धन्यवाद करें और तेरी स्तुति करते हुए तेरे विषय में बड़ाई करें। ये लंबा पैसेज था, लंबा भाग था, लेकिन मैं चाहता था कि ये जो संदर्भ है जिसमें हम बात कर रहे हैं, विद्रोह की भावना जो इज़राइलियों पर भड़की और किस तरह से उन्होंने परमेश्वर को क्रोधित किया, अपने बच्चों को बलिदान किया और पशुओं की पूजा अर्चना की और बाल देवताओं के पीछे पड़ गए, विरोध की भावना। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर कैसे जोर जोर से विद्रोह की बलवा की आवाज आप सुन सकते हैं एक तरह से काल्पनिक रूप में। अच्छा, ये तो हुई पुराने नियम की बात। अब क्या नए नियम में भी कुछ आत्मिक रीति से ये बलवा की बात यहाँ पर दिखती है? और कहीं हम और आप एक विश्वासी होने के नाते कहीं ऐसा तो नहीं करते हैं, ये भी प्रश्न उठता है। चलिए मैं इसके लिए आपके लिए पढ़ना माँगता हूँ। इस संदर्भ में पाया जाता है दूसरा तिमोथी उसका तीन अध्याय, दूसरा तिमोथी उसका तीन अध्याय और उसके पहले पद से देखेंगे कि जो भावनाएँ भड़की हुई, जो भावनाएँ इज़राइलियों में पाई गई, विशेष करके जब वो जंगलों में घूमते रहे और कनान देश की ओर आ गए, फिर भी वो बलवा करते रहे, फिर भी वो विद्रोह करते रहे, फिर भी परमेश्वर को उन्होंने भला बुरा कहा, फिर भी उन्होंने जो देवी देवताओं की और बछड़ों की, गायों की, बैलों की पूजा की, उन अपने बच्चों को उनको उनकी पूजा के लिए चढ़ाया, बलिदान किया। इससे परमेश्वर बहुत क्रोधित हुआ। स्वाभाविक है, स्वाभाविक है, क्योंकि परमेश्वर ने उनको निकाल लाया था मिस्र देश से अपने आ, अपने लोग होने के लिए। अब नए नियम में भी हम इसी प्रकार से देखते हैं, अंत के दिनों में भी ऐसा ही होगा। और आज हमारे सामने आत्मिक रीति से ये विद्रोह की भावना विशेष करके कभी-कभी मसीही नौजवानों में भी आ जाती है या सब हम सब में आ जाती है। चलिए मैं आपके लिए पढ़ता हूं इसी से संबंधित दूसरा तिमोथी उसका तीन अध्याय और उसके पहले पद से। आप ध्यान से सुने क्या क्या नाम यहाँ पर दिए गए हैं जो बिल्कुल पुराने नियम की जो भावना थी, विद्रोह की भावना थी, उससे बहुत कुछ मिलती जुलती है जो परमेश्वर को बिल्कुल भी नहीं भाती। पहला पद, पर यह जान रख कि अंतिम दिनों में कठिन समय आएँगे। आज हम अंतिम दिनों में रह रहे हैं, क्योंकि मनुष्य स्वार्थी, धन का लोभी, डींगमार, अभिमानी, निंदक माता पिता की आज्ञा टालने वाले, कृतघ्न, अपवित्र दया रहित क्षमा रहित, दोष लगाने वाले, असंयमी, कठोर, भले के बैरी, विश्वासघाती, हठी, अभिमानी और परमेश्वर के नहीं, वरन सुख विलास ही के चाहने वाले होंगे। वे भक्ति का भेष तो धरेंगे, पर उसकी शक्ति को न मानेंगे। ऐसों से परे रहना। इन्हीं में से वे लोग हैं जो घरों में दबे पाँव घुस आते हैं और उन दुर्बल स्त्रियों को वश में कर लेते हैं जो पापों से दबी और हर प्रकार के अभिलाषाओं के वश में हैं और सदा सीखती तो रहती है, पर सत्य की पहचान तक कभी नहीं पहुँचती। यहाँ तक। तो आप देखते हैं कि किस प्रकार से जो पुराने नियम में जो चीजें दी गई हैं उसको नए नियम में बिल्कुल वैसा ही और गहरे रूप से आत्मिक जो विद्रोह की जो भावना है वो यहाँ पर झलक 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 में के रूप में दिखाई देती है। तो अब प्रश्न ये उठता है कि भाई कहीं हमारी दशा और दिशा इस प्रकार से तो नहीं है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि हमारे जीवन में, मसीही जीवन में इस प्रकार की विद्रोह की भावना तो नहीं है। झूठ की भावना, हम्म, पाप की भावना, भक्ति का भेष तो धरेंगे पर उसकी शक्ति को नहीं समझेंगे, विश्वासघाती तो नहीं है, कहीं हम अभिमानी तो नहीं है, डींग मार, घमंडी, सुख विलास के चाहने वाले, असंयमी, कठोर, दया रहित, क्षमा रहित, निंदक, माता पिता की आज्ञा टालने वाले, अरे बाप रे बाप, डींग मार, लोभी, स्वार्थी, ये चीजें जो हैं वो हमारे जीवन में जब आती हैं तो हम, हमारे मन में विद्रोह की भावना भड़क उठती है। चर्च के प्रति, पास्टर के प्रति, कलीसिया के प्रति, माँ बाप के प्रति और भी दूसरे लोगों के प्रति। तो परमेश्वर तो इनसे, इन बातों से क्रोधित होता है। जैसे कि इजरायलियों के साथ बहुत क्रोधित हुआ और फिर उसने उनको, उनके पहले तो उसने उद्धार किया, उसने सुना कि चलो, सोचा कि चलो इजरायली है, ढीठ पीढ़ी है, आ जाएगी रास्ते पे, लेकिन नहीं साहब, वो तो अपने में डटे रहे। फिर परमेश्वर ने उनके पापों में ही छोड़ दिया और कई लोग नाश हो गए, क्योंकि उन्होंने अपने पापों से, अपने विद्रोहपन से उन्होंने क्षमा नहीं मांगी, पलटे नहीं, प्रभु के पास नहीं आए और इसकी वजह से वे नष्ट किए गए। अब जब आज आज की पीढ़ी हम देखते हैं तो बिल्कुल आप समझ सकते हैं कि वैसे ही आज भी हमारे चारों तरफ है, जैसा कि पुराने समय में। देखिए, पाप जो है वो सेंचुरी में दशकों में नहीं बदलता, पाप तो पाप ही है, चाहे वो हजार साल पहले हो या आप आज हो या हजार साल के बाद हो। तो वो जब चला चला चलता रहता है इस प्रकार से, तो परमेश्वर का क्रोध बना रहता। कभी सोचा कि परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं का उत्तर भी नहीं देता? कभी आपने ऐसा जीवन में होगा, मेरे साथ भी हुआ ऐसा, ऐसा लगता है, है ना। लेकिन ये कहीं हमारे जीवनों में इस प्रकार की विद्रोह की भावना तो नहीं आ गई है। और यही मैं प्रश्न आपके सामने आज सवेरे रखना माँगता हूं कि आप इसको सुने। ये जो दोनों जो तुलनात्मक रूप से मैंने आपके सामने रखा, पुराने नियम से पढ़ करके इजराइलियों की जो विद्रोह की भावना थी और नए नियम में जो सेकंड दूसरा तिमोथी उसका तीन अध्याय से जो पढ़ा, आज हमारी दशा और दिशा भी वैसे ही है। मैं सबकी बात नहीं बोल रहा हूं, लेकिन कभी-कभी कोई हमें से ऐसा हो सकता है। तो अब प्रश्न ये है, अगर ऐसी बात है तो उसका सोल्यूशन क्या है, उसका हल क्या है, कैसे ठीक करे? भाई बाइबल इस बात को भी बताती है, पहला यूहन्ना उसका पहला अध्याय और नौ पद में, कि यदि हम अपने पापों को मान लें, हम्म, यदि हम अपने पापों को मान लें और उसको छोड़ दें तो परमेश्वर क्या करेगा? उससे वो हमें क्षमा करेगा और फिर से हम उसी ट्रैक में वापस आ जाएँगे, क्योंकि परमेश्वर का वचन यही कहता है, है ना। नीति वचन में लिखा हुआ है और उसके शायद 28 अध्याय में लिखा हुआ है कि धन्य है वह व्यक्ति जो बुराई करना, मतलब बुराई करके उसको माने, उसको अंगीकार करे और उसके बाद उसको छोड़ दे। जब हम उसको छोड़ देते हैं, अपने पापों को मान लेके, तो परमेश्वर हमारी सुनता है। भाई गलतियाँ किससे नहीं होती, हम सबों से होती है, लेकिन हमें यह भी सोचना है कि भाई हम उसी में, उसी कीचड़ में ना पड़े रहें। अब जो इजरायली लोग थे वो जब विद्रोह करे करते रहे और परमेश्वर का भय माना ही नहीं, और इसलिए वो नाश नष्ट हो गए। परमेश्वर हमारे साथ ऐसा ना करे, और उसको करने के लिए, इन बातों को लाने के लिए हमें अपने पापों से माफी मांगनी है, अपने अभिमानी भावनाओं से माफी मांगनी है, डींग मार की भावना, स्वार्थ की भावना, कई जो हमारे जीवनों में विद्रोह पैदा करती है, उसको हम माने कि प्रभु तू हमें क्षमा कर, मुझसे गलती हो गई, अब मैं ऐसा नहीं करूंगी, करूंगा, ऐसा नहीं करूंगा। तो परमेश्वर क्या है? यदि हम अपने पापों को मान ले तो वो क्षमा करने में क्या है? विश्वास योग्य और धर्मी है। तो सोल्यूशन तो है भाई। कब तक हम ऐसे इस प्रकार से चलते रहेंगे? ये तो सवाल ही नहीं उठता। तो आज जब ऐसी भावना यदि हमारे जीवनों में, हमारी कलीसिया में, हमारे परिवार में है, और हो सकता है हम बछड़े का पूजा ना करें या जो आइडल हैं उसकी हम पूजा ना करें, लेकिन हो सकता है हम पैसों की पूजा करें। हो सकता है आ, हम अपने औधे की पूजा करें कि हम देखो कि मेरा औधा इतना बड़ा है, अपनी बड़ाई करें। ये सब क्या है? एक प्रकार से ये आइडोलेट्री है, ये देवी देवताओं के समान, उसके समान हो जाता है। तो हम इन सब बातों को छोड़ करके, भुला करके प्रभु के सामने अपने आप को माने और उसको उद्धार करता तो आपने माना होगा, नहीं माना है तो जरूर मानिए। उसको बोलिए कि प्रभु मुझे क्षमा कर, हम्म, मैं गलती में आ गया इधर, मुझे क्षमा कर। परमेश्वर आपको क्षमा करेगा और आ, आपको फिर वैसे ही आशीष देना शुरू करेगा। तो आइए हम विद्रोह की भावना को छोड़ करके परमेश्वर के प्रेम की भावना जो वो पहला कुरिन्थियों तेरह में दिया गया है, उस भावना को पकड़े हुए हम अपने मसीह जीवन में आगे बढ़ें।